ओके, तो अब हमारा एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन वाला Concept सारे ही लगभग मैंने आपको बता दिए हैं। उसमें बेसिकली सारे series में तो यही होते हैं ना, ऐड या सब्सट्रैक्ट, बट किसी में मल्टीप्लाई भी हो सकते हैं, किसी में डिवीज़न भी हो सकता है। तो अब हम मल्टीप्लिकेशन वाले series से डील करेंगे। तो लेट्स सी कि ये series में कौन सा रूल लग रहा है मल्टीप्लिकेशन का। तो जैसे मुझे दिख रहा है ये 16 है, ये 24 है, ये 36 है, ये 81 है। तो चेक करते हैं कितना है इसका डिफरेंस। ये 16, 24, 36 ये पूछा है हमसे, और ये 81। तो अगर मैं 16 को 24, 16 से मुझे 24 लाना है तो मुझे इंटू थ्री बाई टू करना पड़ेगा, या फिर मैं यूँ कर लूँ कि 1.5 से इंटू करना पड़ेगा मुझे। सिमिलरली अगर मुझे 24 को 36 बनाना है तो इसमें भी थ्री बाई टू से इंटू कर लूँ मैं, या फिर 1.5 से इंटू कर लूँ। यानी मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ हर टर्म में आपको 1.5 से मल्टीप्लाई करना है नेक्स्ट टर्म को फाइंड करने के लिए। तो सिमिलर पैटर्न के अकॉर्डिंग अगर हम 36 में इंटू थ्री बाई टू करते हैं तो हमें मिलता है 54, और 54 में अगर हम इंटू थ्री बाई टू करेंगे तो हमें मिलेगा 81, यानी हमारा आंसर है 54। तो बेसिकली दिस इज इंटू 1.5, यानी सेम नंबर से मल्टीप्लाई करके इस series को बनाया जा रहा है। तो इसका आंसर है हमारा 51। ये आसान होता है, इसमें कुछ ऐसे भी दिया जा सकता है कि जैसे मैं बोल दूं कि ये मेरा 2 है, यहाँ पे मैं कह दूं कि ये 4 है, ये 6 है, ये 8 है। तो इस तरह की इजी series भी आती है इस पैटर्न पे। ये पैटर्न बेसिकली मैंने ये Question इसलिए उठाया कि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगे आपको, बट ये है नहीं, वैसे सिंपल series है, आप एग्जाम में आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं ऐसे ही चेक करके। और हाँ, ये इस गैप अगर बीच वाला कभी पूछा है तो कई बच्चे क्या करते हैं, 36 से 81 का ये चेक करते हैं, डिफरेंस चेक करेंगे और उसको मल्टीपल चेक करेंगे। ज़रूरत नहीं है, आपको जब दिख रहा है कि दो पैटर्न सेम है, दो पैटर्न अगर सेम फॉलो हो रहे हैं तो तीसरा भी वही होगा, क्योंकि series में जनरली डिफरेंस नहीं होता। अगर डिफरेंस होगा तो वो दो या तीसरे पैटर्न पे दिख जाएगा हमको। और ये तो छोटी सी series है, इसमें चौथा टर्म हमसे पूछ ही रखा है, तो इसमें नो चांस कि अगर डिफरेंट पैटर्न कोई फॉलो होगा।